Hello everyone, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। आज जो मैं आपके लिए वीडियो कंटेंट लाया वो है Infibeam share latest news stock to buy now. पिछले करीबन एक से डेढ़ महीने में हमने देखा ये स्टॉक में काफ़ी करेक्शन आ चुका था और रिसेंटली थोड़ा बहुत बाउंस बैक देखने स्टॉक में मिला है, लेकिन अभी भी ये स्टॉक अपने अपर लेवल से काफ़ी नीचे है। तो ये अप्रोप्रिएट लेवल है एज पर टेक्निकल बेसिस इस पर्टिकुलर स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करने के लिए। और आज हमने जो मार्केट में करेक्शन आते हुए देखा, करीबन निफ्टी कह सकते हैं अपने अपर लेवल से ढाई सौ पॉइंट का करेक्शन आज के दिन पे दिया है। सेंसेक्स करीबन काफ़ी अच्छे से यहाँ पे करीबन साढ़े चार सौ पॉइंट, पाँच सौ पॉइंट का करेक्शन आज के दिन पे दिया है। लेकिन ये एक टेम्परेरी पैनिक मोड है स्टॉक मार्केट में कह सकते हैं इस समय, क्योंकि और अभी भी ओवरटोन अगर देखें तो इंडियन स्टॉक मार्केट का बुलिश ही है और ये अप्रोप्रिएट लेवल्स है मिड कैप और स्पेशली स्मॉल कैप में एंट्री करने का। और फिर इन्फीबीम में जिन्होंने अपर लेवल्स पे इन्वेस्ट किया है, ये अप्रोप्रिएट लेवल्स है जहाँ आप एवरेज कर सकते हैं जो इस समय इन्फीबीम का लेवल चल रहा है। लेकिन स्पेसिफिकली अगर आपको व्यू रखना होगा एटलीस्ट तीन से छः महीने का, अगर आप तीन से छः महीना रखते हैं इस पर्टिकुलर स्टॉक को अपने पोर्टफोलियो में तो अच्छे खासे गुड RETURNS आपको ये स्टॉक दे सकते हैं। और साथ ही में काफ़ी अच्छे से न्यूज़ आया स्टॉक में, जो न्यूज़ इस स्टॉक में हम कवर करेंगे, साथ ही में फंडामेंटल और टेक्निकल पार्ट भी कवर करेंगे इस वीडियो में। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना, तब जाके एग्जैक्टली आपको पता चलेगा कहाँ पे आपको इस पर्टिकुलर स्टॉक में इस समय इन्वेस्ट करना चाहिए। वीडियो की शुरुआत में नए सब्सक्राइबर्स को अपने बारे में कुछ बताना चाहूँगा। मैं एक सेबी रजिस्टर्ड ऑथराइज पर्सन हूँ since 2007, associated with one of the top most broking firms in India, financial consultant, investment advisor, mutual fund manager, SIP manager, advisory products है काफ़ी सारे हमारे कंपनी के, और हमारी कंपनी पोर्टफोलियो मैनेजमेंट सर्विसेज भी प्रोवाइड करती है क्लाइंट्स के लिए। वीडियो को अगर कह सकते हैं स्पेसिफिकली अगर समझना है तो सबसे पहले इस सेक्शंस को समझ लेते हैं, कौन से कौन से सेक्शंस को ये इस पर्टिकुलर वीडियो में डिवाइड किया गया है। In this video we will see the latest news of Infibeam stock, we will see the returns percentage of the stock, we will see the results of last 4 quarters, we will see the levels and SMA levels, we will see the price and volume data, we will see the shareholding pattern, साथ ही में चार्ट पैटर्न भी देखेंगे स्टॉक का। सबसे पहले क्यू एंड ए सेशन का एक रिमाइंडर देना चाहूँगा आप सभी को। कल के दिन पे फिर से हम एक बार यूट्यूब लाइव में जुड़ेंगे, जहाँ दोपहर को तीन से लेकर तीन पैंतालीस यानी 45 मिनट्स का ये ड्यूरेशन रहेगा इस सेशन का, जिसमें आप अपने स्टॉक मार्केट पोर्टफोलियो के बारे में कोई भी क्वेश्चन है, कोई भी क्वेरीज है, आप मुझे पूछ सकते हैं। जितना हो सके हर एक के क्वेरीज को आंसर करने की कोशिश करूंगा। अगर किसी का आंसर क्वेश्चन कह सकते हैं स्पेसिफिकली रह जाता है मेरे से देने में, या किसी का क्वेश्चन मैं आंसर नहीं कर पाता हूँ, तो अपने आंसर्स जो अपने क्वेश्चंस जो है वो कमेंट बॉक्स पे टाइप करके रखिए। जितनी जल्दी हो सके हर एक के क्वेश्चंस को आंसर करने की कोशिश कर दूंगा।
साथ ही में रिसेंटली मैंने एक नया प्रोडक्ट लॉन्च किया है specifically specifically for external clients. यहाँ पे रिसेंटली काफ़ी सारी डिमांड्स आ रही थी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे कि जो जिनका अकाउंट्स हमारी कंपनी में रजिस्टर नहीं है उनके लिए आप क्या सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं, जिसके चलते ये प्रोडक्ट को लॉन्च किया गया है। थर्टी डेज़ का पैकेज आपको फोर ट्रिपल नाइन में पड़ेगा, नाइन्टी डेज़ का पैकेज इलेवन ट्रिपल नाइन में पड़ेगा आपको। इस पर्टिकुलर एडवाइजरी स्कीम्स में आपको पूरे महीने में पंद्रह से बीस ऐसे कॉल्स दिए जाएंगे जहां आप डिलीवरी बेस्ड, इंट्राडे बेस्ड और साथ ही में एफ एन ओ बेस्ड काम कर पाएंगे। कॉल्स ऐसे बेसिस पे जनरेट किए जाएंगे जो जिन स्टॉक्स पे हमारी पकड़ है, जो स्टॉक्स हम हमारे इंटरनल क्लाइंट्स को प्रोवाइड कर रहे हैं, सेम स्टॉक्स इस एडवाइजरी प्रोडक्ट्स के थ्रू एक्सटर्नल क्लाइंट्स को प्रोवाइड किया जाएगा। स्टॉक्स के जो लेवल्स होंगे वो एंट्री और एग्जिट लेवल्स आपको बताए जाएंगे। अगर आप एक्यूरेटली एंट्री एग्जिट लेवल्स करते हैं as per the levels given, तो जितना आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं उससे कई ज़्यादा आपको रिटर्न्स मिलेगा। तो जितना हो सके उतना जल्दी इस पर्टिकुलर स्कीम का फ़ायदा उठाइए और इस पर्टिकुलर स्कीम में अलॉटमेंट लीजिए। सबसे पहले इन्फीबीम की बात करें तो इन्फीबीम में लेटेस्ट एक न्यूज़ आया था करीबन छः से सात दिन पहले। Infibeam is looking to acquire point of sale company यानी POS company. Point of sale हम सभी जानते हैं, पॉस मशीन्स जो रहते हैं, जो आप क्रेडिट कार्ड स्वाइप करने या डेबिट कार्ड स्वाइप करने की मशीन्स जो रहती है, वो जो कंपनी बनाती है उनके लिए स्पेसिफिकली इन्फीबीम यहाँ पे टेक ओवर करने की कोशिश कर रहा है और जिसके चलते इन्फीबीम का एक कह सकते हैं अलग लेवल हो जाएगा अगर ये टेक ओवर कंप्लीट होता है तो। Infibeam is looking to acquire fintech company that in, that is into point of sale POS business, said Vishwas Patel, executive director at Infibeam Avenues, in an interview with Business Insider. With more than 3 million merchant database, the com- company has announced its plans to its in lending spaces by partnering with banks and NBFCs who can finance credit to the merchants. Specifically अगर कहें तो यहाँ पे जो पॉस मशीन्स जो कंपनी बनाती है, जो पॉस मशीन्स हैंडल करती है, वेंडर्स जो है उनके साथ टाई अप करने की कोशिश किया जा रहा है इन्फीबीम कंपनी के साथ और इन्फीबीम कंपनी का, और जिसके चलते यहाँ पे इन्फीबीम जो है वो लेंडिंग बिजनेस में और बैंक्स में, एनबीएफसी में काफ़ी सारे तरीके से टाई अप हो सकता है। The gateway payment company aims to, uh, aims to aims at dollar twenty eight billion of transaction processing value in the current financial year. तो स्पेसिफिकली अगर कहें तो जो गेटवे बिजनेस है, जो पेमेंट मशीन्स का बिजनेस है, वो काफ़ी बड़ा है। Ahmedabad based Infibeam is looking to acquire fintech company that is into point of sale business. The company is eyeing to acquire a company in POS terminal business with presence of in thousand cities and towns in across India. It is better to acquire a firm who has put all the POS terminal infrastructure in place rather than building this from scratch. यानी अगर तैयारी आपको कंपनी मिल रही है सेटअप के साथ तो उसको ही अक्वायर करना बेटर है इंस्टेड ऑफ स्क्रैच से चालू करना। तो ये कहना है इन्फीबीम के कह सकते हैं यहाँ पे एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर का, जिसके चलते इन्फीबीम का जो लेवल है एक अलग लेवल पे चली जाएगी ये कंपनी। इन्फीबीम का अगर कल का क्लोजिंग, वेनसडे का क्लोजिंग देखें तो 40.45 के आसपास था। निफ्टी के साथ कंपेयर करें तो पूरे साल भर में नेगेटिव 32% का रिटर्न दिया है और मार्केट कैपिटलाइजेशन देखें तो 5,380 करोड़ के आसपास इसका मार्केट कैपिटलाइजेशन है।
रिजल्ट्स की बात करें स्पेसिफिकली तो पिछले जून क्वार्टर में रिजल्ट था 105 करोड़ के आसपास जो रेवेन्यू जनरेट हुआ था, और अगर इस बार जून की क्वार्टर की रेवेन्यू जनरेशन की बात करें तो 219 करोड़ के आसपास, तो रेवेन्यू ऑलमोस्ट डबल हुआ है on terms of year on year basis. Profit before tax की बात करें तो पिछले साल प्रॉफिट बिफोर टैक्स था 9 करोड़ 20 लाख के आसपास, इस बार जो प्रॉफिट बिफोर टैक्स है 13 करोड़ 20 लाख के आसपास। नेट प्रॉफिट की बात करें तो यहाँ पे पिछले साल नेट प्रॉफिट था 11 करोड़ 90 लाख के आसपास और इस बार जो प्रॉफिट है 13 करोड़ 40 लाख के आसपास। तो ओवरऑल अगर देखें तो कंपनी ने अपना रेवेन्यू डिसेंट तरीके से ग्रोथ किया है डबल, लेकिन नेट प्रॉफिट और टोटल प्रॉफिट है वो भी कह सकते हैं यहाँ पे इन ऑल अच्छे से ग्रो हुआ है। RETURNS PERCENTAGE इस पर्टिकुलर STOCK का इतना अट्रैक्टिव नहीं है। पिछले एक महीने में नेगेटिव 19%, तीन महीने में नेगेटिव 4%, छः महीने में अभी भी नेगेटिव 9% है। एक साल में सिर्फ 14% का रिटर्न दिया है, तीन साल में 59% का रिटर्न और पाँच साल में 2% का रिटर्न। तो जिस ऐसे स्टॉक्स में कह सकते हैं स्पेसिफिकली इस समय तो कोई RETURNS खास नहीं दिख रहा है, लेकिन जिस हिसाब से इसके कंपनी के फंडामेंटल्स बन रहे हैं और जिस हिसाब से कंपनी के फ्यूचर इंप्लीकेशंस बन रहे हैं, कंपनी एक्वायर कर रही है दूसरी कंपनीज को, कंपनी टाइप्स कर रही है दूसरी कंपनी के साथ, जिसके चलते यहाँ पे एक ये कह सकते हैं आने वाले समय में ये मल्टी बैगर होने का चांसेस ये कंपनी रखती है। आर एस आई 30.2 यानी क्लियर कट ओवरसोल्ड सिचुएशन है। एम एफ आई 40.5 यानी ये भी ओवरसोल्ड के आसपास ही है। तो ये लेवल एक्यूरेट लेवल से जहाँ पे आपको बाइंग करना चाहिए। 30 डेज में 45.9, 50 डेज में 48.2, दोनों लेवल से ये इस समय नीचे की तरफ है, तो जिसके चलते ये लेवल्स अप्रोप्रिएट लेवल अगर आपको एवरेज भी करना है या फिर फ्रेश इन्वेस्टमेंट करना है। पिछले पाँच दिन का पैटर्न देखें तो 44 रुपीज़ से STOCK करीब कॉन्स्टेंटली 40 के आसपास आ चुका है। एक महीने का चार्ट पैटर्न देखें तो बावन रुपये के से ये STOCK करीबन नीचे कह सकते हैं स्पेसिफिकली 40 रुपीज़ तक आ चुका है। और अगर एक तीन महीने का इसका हाईएस्ट पॉइंट देखें तो 59 का था और वहाँ से ये STOCK इस समय 40 के आसपास ट्रेड कर रहा है। प्राइस एंड वॉल्यूम डेटा देखें तो वेनसडे के दिन पे 19 लाख का ट्रेडिंग वॉल्यूम था, जिसमें से 10 लाख की डिलीवरी क्वांटिटी। ट्यूसडे के दिन पे 30 लाख का ट्रेडिंग वॉल्यूम, 15 लाख की डिलीवरी क्वांटिटी। एक हफ्ते की बात करें तो 21 लाख का ट्रेडिंग वॉल्यूम, 15 लाख की डिलीवरी क्वांटिटी। और एक महीने के एवरेज की बात करें तो 64 लाख का डिलीवरी ट्रेडिंग वॉल्यूम है, जिसमें से बारह लाख थर्टी टू लाख की डिलीवरी क्वांटिटी देखी गई है। SHAREHOLDING PATTERN अगर देखें इस पर्टिकुलर STOCK का तो 31.09% है प्रमोटर होल्डिंग। एफ आई एस की बात करें तो 7% के आसपास है और अगर पब्लिक होल्डिंग्स की बात करें तो 61.4 यानी इस STOCK में एफ आई एस का भी 7% के आसपास होल्डिंग है, जिसके चलते ये और एक पॉजिटिव पॉइंट है जिसके चलते आपको इस STOCK में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। आपके स्क्रीन पे आपको मेरा मोबाइल नंबर, मेरा ईमेल आईडी, मेरे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म फ्लैश हो रहे हैं, साथ ही में मेरे वेबसाइट का नाम फ्लैश हो रहा है। अगर आपको इक्विटी में, कमोडिटीज़ में, करेंसी में, किसी भी सेगमेंट में इन्वेस्टमेंट करना है या फिर ट्रेडिंग करना है या फिर ट्रेनिंग लेना है तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। साथ ही में अपने एग्जिस्टिंग पोर्टफोलियो के लिए कोई कंसल्टेशन कोचिंग की ज़रूरत है, वेबसाइट पे लॉगिन कीजिए, कंसल्टेशन कोचिंग बुक कीजिए। एग्जैक्टली आपको आपके हर एक प्रॉब्लम का उस कंसल्टेशन कोचिंग में सॉल्यूशन मिल जाएगा। Thank you.